आज हम बनाएंगे कच्चे केले का अचार, जो कि खाने में स्वादिष्ट होता है। इसको इसके अचार बनाने के लिए जिस भी बर्तन में हम केला काटेंगे उससे पहले ग्रीस कर लें। मैं सरसों का तेल लगा दिया है बर्तन में और हाथों में और चाकू में भी लगा दिया है, जिससे कि जो केला होता है इसमें से दो दाग, केले के दाग लग जाते हैं, जो कि छुड़ाने में बहुत ही परेशानी होती है बाद में। तो अब हम केला काट रहे हैं। केला काटने के लिए मैंने पहले सबसे पहले केले को धो लिया था, अच्छे से धो के सुखा लिया था, उसके बाद ही मैं काट रही हूँ। देखिए काट दिया है, मैं अपने मनपसंद शेप में काट रही हूँ। मेरा जो केला है वो अलग वैरायटी का है, छोटी वैरायटी का केला है, मैं इसका अचार बना रही हूँ। आप जो नॉर्मल केला मार्केट में आता है उसका भी इसी तरीके से बना सकते हो। आप अपने मनपसंद शेप में उस केले को काट सकते हो। मैं छिलका बिल्कुल भी इसका रिमूव नहीं करूँगी, क्योंकि छिलके में केले से भी अधिक जो है न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसमें पोटेशियम होता है भरपूर मात्रा में, मैग्नीशियम होता है, विटामिन बी सिक्स और विटामिन बी ट्वेल्व भी इसमें भरपूर मात्रा में होते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, केला से भी ज़्यादा उसका छिलका फ़ायदेमंद होता है, इसलिए मैं छिलका डालूँगी। ऐसा नहीं है कि ये छिलका गलेगा नहीं, कुछ समय के बाद ये छिलका गल जाता है अचार में। हाँ, ये है थोड़ा इसमें इसको गलने में टाइम अधिक लगता है। केला जो है अंदर जो केला है वो जल्दी गल जाएगा, इसका छिलका थोड़ा अधिक टाइम लगाएगा गलने में, इसलिए आप निश्चिंत रहें। छिलका जब गल जाएगा उसके बाद ये छिलका भी अच्छा लगेगा खाने में, बुरा नहीं लगेगा। जब इतने सारे इसके फ़ायदे हैं तो आप इसको ज़रूर डालें अपने अचार में, छिलका छीलें ना केले का। तो हमने नमक और हल्दी दोनों को डाल के अच्छे से हम मिक्स कर देंगे, जिससे कि जो केला है उसमें नमक और हल्दी अच्छे से लग जाए, चिपक जाए। लग अच्छे से लगना ज़रूरी है, नहीं तो फंगस आ सकता है आपके अचार में। तो अच्छे से इस तरह से मिक्स करके हम इसको ढक के रख देंगे दो दिन के लिए, और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। ये जो केला है ये अलग वैरायटी का है, इसमें पानी कम रिलीज होगा। जो मार्केट में बड़े केले आते हैं उससे पानी ज़्यादा रिलीज होता है, इसलिए आप ज़्यादा पानी आए तो आप चाहें तो उसे फेंक सकते हो, आप चाहें तो उसे अपने अचार में ही मिला दें। देखिए फ्रेंड्स, दो दिन के बाद हमारे जो केले थे उनका छिलकों का कलर बदल गया है। अब हम इसमें अचार मसाला डालेंगे। ये जो अचार मसाला मैं डाल रही हूँ ये मैंने घर पर बनाया था, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। नहीं तो आप अपने अपने तरीके से जो भी अचार मसाला घर में बनाते हो वही अचार मसाला इसमें डालें, या फिर मार्केट में जो अचार मसाला पाउडर मिलता है वो भी आप इसमें डाल सकते हो। आपकी चॉइस टोटली आप पर डिपेंड करता है आप कौन सा डालो। तो इस अचार मसाला में मैंने थोड़ा सिरका ऐड कर दिया था, तब थोड़ा सा गील इसका मॉइस्चर जैसा इसमें दिख रहा है सिरके की वजह से, ताकि इसकी सेल्फ लाइफ जो है वो वो बढ़ जाए। क्योंकि हम मैं मैंने अचार मसाला पाउडर बना के रख लिया था ताकि मैं जब भी अचार बनाऊं तो इसी को डालूं।
ये देखिए मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च और नॉर्मल लाल मिर्च को मिक्स कर लिया था, वो मैंने इसमें डाला है। और ये डाल दिया है सिरका। ये पतंजलि का सेब का सिरका है। ये इसलिए मैं इसको डालती हूँ क्योंकि इसमें ये ज़्यादा खट्टा होता है। इसको डालने से मुझे अलग से अमचूर पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जो केला है उसमें अपनी खट्टास तो होती नहीं है, अलग से खट्टा डालना होता है। यदि मैं पतंजलि का जो एप्पल साइडर विनेगर है वो डालती हूँ तो मुझे अलग से खट्टा खट्टाई के लिए कुछ डालना की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये काफ़ी खट्टा होता है। तो मैंने दो देखिए मिक्स कर दिया है अचार को अच्छे से। इसको हम अब मैं डिब्बे में भरते हुए आपको नहीं दिखाऊंगी, मैं आगे बता देती हूँ कि मैं क्या करूँगी। ये जो मिक्स कर दिया है इसे दो तीन दिन हम इसी तरह से ढक के हम इसको धूप दिखाएंगे और बीच बीच में इसी तरह से चलाते रहेंगे। तीन दिन के बाद इसको आप अच्छे से साफ़ सुथरे ग्लास जार में इसको डालें और इसको अच्छे से दबाते हुए टैप करते हुए डालें और ऊपर से आप सरसों का तेल गर्म करके ठंडा करके उसको इसमें डालें। इतना डालें कि ये अचार जो केले हैं ये डूब जाएं तेल में बस। उसके बाद इसको लिड लगा के आप साफ़ सूखी जगह पर रखें, जहाँ पर मॉइस्चर नहीं आता हो आपके घर में, वहाँ पर रखें। ये अचार आपका सालों साल ख़राब नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, thanks for watching.